हेलो व्हाट्सअप गाइस, बताना चाहूँगा फाइनली हमारा जो ये React सीरीज है वो कंप्लीट हो चुका है। जी हाँ गाइस, तो हमारा ये जो सफ़र था I guess तीन महीने पहले शुरू हुई थी, जहाँ पे हमने React वर्जन 19 जो कि अभी तक ऑफिशियली लॉन्च भी नहीं हुई है, स्टिल अपने वो आरसी स्टेज पे है। मैंने आपको ये दिखाया कि जब आप फर्स्ट टाइम इसको इंस्टॉल करते हो तो कैसे वो आपको वर्जन 18 दिखाता है। एंड then कुछ तरीके थे जिसके चलते मैंने देखा कि वर्जन 19 जो आरसी स्टेज उस पर आप कैसे काम कर सकते हो। एंड हमने कुछ वर्जन 19 के भी जो लेटेस्ट फीचर्स थे उसके साथ डील किया, देखा, उसके थ्रू हमने प्रोजेक्ट बनाई, हमने React को एकदम डिटेल में एकदम in depth with the help of animation जो कि मैंने पीपीटी के थ्रू आपको दिखाई, हमने सब कुछ कंप्लीट की। एक बार वो कंप्लीट हुआ then हमने उसमें प्रोजेक्ट्स देखे। I hope आपको बहुत ही ज़्यादा मजा आया होगा। Then guys once हमारा React कंप्लीट हो गया, then हमने देखा React Query, क्योंकि आज के टाइम में चाहे आप रेडिट देखो, चाहे आप क्वेरा देखो, चाहे आप किसी के भी अगर पोर्टफोलियो देखोगे ना, जब बात आती है डेटा फेचिंग की तो I guess guys React Query बहुत टॉप पे जा चुका है। ठीक है, we have R T K query थोड़ी देर में आता हूँ, बट React Query एक, उसने एक अपनी अलग ही जगह बना ली है जहाँ पे गाइस डेटा को फेच करना बहुत ईजी हो गया है। लोडिंग का टेंशन नहीं, एरर का टेंशन नहीं, कैशिंग का टेंशन नहीं, किसी चीज़ का टेंशन नहीं, मतलब सब कुछ आउट ऑफ द बॉक्स वो हमें दे रहा है, मतलब इतना ईजी हमारे लिए वो काम कर दे रहा है। तो उसी को ही हम TanStack Query भी बोलते हैं। And that's why guys for the very first time मैंने अपने चैनल पे TanStack Query या बेसिकली React Query दोनों एक ही है, उसकी सीरीज मैंने लेके आई आफ्टर React, एंड वो भी हमने की कंप्लीट। एंड उसमें भी हमने कंप्लीट एक पूरा एप्लीकेशन मैंने आपको बना के दिखाया कि कैसे आप कर सकते हो। एंड वंस वो कंप्लीट हो गया था, फिर मैंने वापस से आपको React में एक और प्रोजेक्ट बना के दिखा, हालांकि ना जाने कितने बनाए होंगे, बट एक और प्रोजेक्ट लाया मैंने। सिंपल सा आप कैसे डील कर सकते हो with the help of pure React plus Axios, हमने Axios भी देखा, राइट। फिर उसी के साथ साथ मैंने आपको ये दिखाया कि वंस हमने जब React Query पढ़ ही लिया था, TanStack Query को समझ ही लिया था, तो क्यों ना मैं सेम प्रोजेक्ट को with the help of React plus TanStack Query बना के दिखाऊं, क्योंकि यही तो एक कंपैरिजन है जिसके चलते आपको पता चलेगा कि React प्लस Axios कैसे काम करता है and then React plus TanStack Query कैसे काम करता है। दोनों के कोड में आपको कहाँ ज़्यादा ईजी, कहाँ ज़्यादा सिंपल, कहाँ ज़्यादा आपको लगा मेरा समय बच रहा है, मुझे साथ ही साथ समझ में भी आ रहा है एंड मेरे लिए काम भी आ रहा है, तो वो आपके ऊपर है, आपको जो चुनना चुनिए। फिर हमने देखा गाइस, हालांकि React में ही देखा था बट मैं अब भी याद आया कि React राउटर, राइट, कभी भी नेविगेशन की बात आती है, मैंने इवन React राउटर में भी आप देखो कि बहुत सारे नए चीज़ें उन्होंने ऐड कर दी है। अभी तो वर्जन सेवन की बात चल रही है, इवन आपको वर्जन सेवन के पोस्टर्स दिखाई देंगे जहां पे हम दिखाया कि गाइस कितनी ईजिली आप डेटा को लाइक कॉल कर सकते हो, एपीआई का डेटा गेट कर सकते हो, जब आप फंक्शन लोड कर रहे हो वहीं पर ही ऑन लोड, पता नहीं क्या क्या उन्होंने ऑलरेडी दे दिए। तो इतने सारे ऑप्शंस आ चुके हैं, ठीक है। काम एक ही है, काम एक ही रहेगा, लेकिन उसको करने के अलग अलग तरीके बना दिए। तो it's totally up to you कि मैं चाहूँगा कि आप सबको वन बाय वन देखिए एंड आप अपने दिल से पूछिए कि आपको किस में ईजी लग रहा है कि भाई मैं अगर ये करूँगा तो मैं ये प्रोजेक्ट को डन कर दूंगा एंड मुझे इतना uh, इतना लाइक मुझे डिफिकल्टी फेस नहीं करनी पड़ेगी।
ठीक है, तो मैं क्लियर बोल रहा हूँ मैं, और बाकी तो क्या ही बोलूँ, है ना। एंड then उसके बाद बारी आती है आप में से बहुतों का कि Redux लेके आइए या Redux Toolkit लेके आइए। तो सबसे पहले तो गाइस मैं ये बताना चाहूँगा कि Redux तो ठीक है, बट आज के टाइम में इवन जो खुद Redux के ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे अगर आप जाते हो, दे will like कि अब आप Redux को यूज़ मत कीजिए, right, instead go with R T K, Redux toolkit. And मैंने जानबूझ के हमारे इस React सीरीज़ में पहले मैंने आपको Redux पूरा बताया एकदम अच्छे से टू do application बना के, जहाँ पे आपको कैसे आप ऐड कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो, एंड उसी में ही आपका पूरा Redux आ गया था, स्टोर क्रिएट करना, ये सब देखना, actions creators and all those things. तो मैंने प्योर पहले आपको Redux के थ्रू बताई, राइट। फिर मैंने आपको Redux Thunk या Redux सागा, सागा तो Redux Thunk के बारे में बताया, जहां पे आप में से बहुतों ने सुना होगा Redux Thunk, पता नहीं है Redux Toolkit, Redux सागा, ये पता नहीं React Query क्या क्या चीज़ है, बट मैंने दिखाया आपको। पहले हम स्टेप गए Redux, फिर हम गए कि Redux Thunk, जहां मैंने बताया कि ये आपका बस एक मिडिल वेयर है जहां पे आप डायरेक्टली डेटा गेट करने से पहले बीच में अगर कुछ करना हो ऊपर नीचे तो आप इसकी मदद से कर सकते हो, बेसिकली डेटा फेचिंग वाला काम है ना। तो Redux Thunk के थ्रू भी मैंने आपको करके दिखाया कैसे आप कर सकते हो। वंस वो भी हो गया कंप्लीट, फिर मैंने सेम एप्लीकेशन को आपको Redux Toolkit की मदद से बना के दिखाई। ये बताया कि जो पहले हम Redux की मदद से कर रहे थे एंड कौन-कौन से स्टेप्स हम फॉलो कर रहे थे, वही सेम स्टेप्स हम Redux Toolkit में भी फॉलो करते हैं, but in a very simple way, simple तरीके से, राइट। तो आ, ये जानबूझ के मैंने इस तरीके से किया ताकि आपको ये तो पता चले कि पहले क्या होता था एंड अब ये क्यों हो रहा है, समझ लो। वरना आप डायरेक्टली अभी वाला पार्ट देखोगे कि अभी मुझे क्या लेना देना, पहले जो भी था, पुराने ज़माने में लोग जैसे भी ट्रैवल करते, मेरे टाइम में तो भाई ट्रेन है, जहाज़ है, मैं उसमें ट्रैवल करूँगा, ठीक है, अच्छी बात है, आप कीजिए और मुझे नहीं लगता उसमें कोई गलत है। लेकिन when it comes to programming knowledge की जब बात आएगी तब आप ये नहीं बोल सकते ना कि ठीक है कल के दिन जो भी था आज तो ये मैं यही पढ़ूंगा। बट गाइस मुझे ऐसा फील होता है कि आपको पहले का भी थोड़ा बहुत नॉलेज होना ज़रूरी है, तभी आपको ये पता चलेगा कि ये चीज़ क्यों बना है, राइट। एंड जब ये बन गया तो ऑब्वियसली अब इतना तो रहेगा नहीं, आने वाले दो तीन साल में ये भी चेंज हो कि इसका भी कुछ बन जाएगा कुछ और, तो एक बेस रेडी होना बहुत ज़रूरी है। तो that's why मैंने इस React सीरीज में पूरी कोशिश की कि आपको एकदम बेस लेवल से मैं एक एक चीज़ समझाऊं विथ एनिमेशंस। एंड क्लियर मैं इतना बोल देता हूँ, कोई भी प्रोजेक्ट आप प्योर React की मदद से बना सकते हो, आपको कोई लाइब्रेरी या कोई हेल्पर फंक्शन किसी की कोई नीड नहीं है। इफ़ यू वांट आप प्योर React, तो गाइस आप एग्री करते हो कि नहीं, आज के टाइम में आपसे प्योर React एंड उसका जो हुक्स है उसकी मदद से बहुत कुछ कर लोगे यार। बट स्टिल अगर आपको जॉब चाहिए या खाली जॉब क्या मतलब अगर आपको कुछ फ्रीलांसिंग करके खुद का प्रोजेक्ट भी बनाना, तो ऑब्वियसली इनके जो एक्स्ट्रा लाइब्रेरी या एक्स्ट्रा पैकेजेस है, जैसे React राउटर हो गया या Redux Toolkit हो गया या क्वेरी हो गया, इवन स्टेट मैनेजमेंट के लिए बहुत सारे लोग जस्टैंड का भी बात करते हैं, ऐसे बहुत सारे फॉर्म वैलिडेशन के लिए अलग अलग चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो उन सब के हेल्प आप ले सकते हो अगर आपकी लाइफ ईजी हो रही है। बट हेल्प लेने के लिए पहले आपको कुछ प्रोजेक्ट्स या कुछ मिनी प्रोजेक्ट्स बनाने पड़ेंगे उनकी मदद से। तो मैं तो हाईली रिकमेंड करूँगा वंस ये सीरीज़ आप कंप्लीट कर लेते हो, प्लीज़ आप खुद से एक दो प्रोजेक्ट और बनाइए, हेल्प लीजिए, औरों की भी वीडियोस आप देखिए, अगर वहाँ पे आपको मिलते हैं तो उनसे भी हेल्प लीजिए, वरना ऑनलाइन की दुनिया तो है ही, चैट जीपीटी जिंदाबाद वो तो है ही, राइट। मैं तो बस इतना चाहता हूँ कि आप अगर मेरा वीडियो देखते हो तो आपको बिल्कुल भी निराश ना हो एंड आपको वो वैल्यू मिले जो शायद आपको बाकी जगह ना मिल रही हो, तभी आप मेरा वीडियो देख रहे हो, है ना। वरना वरना तो बहुत वीडियोज़ है यार, बट मैं ऑलवेज अपना बेस्ट देना चाहता हूँ एंड मैं चाहता हूँ कि जो भी बिगिनर्स है, क्योंकि मुझे लगता है कि मैंने इतना कोई तोप भी तोड़ा नहीं है एडवांस में जो बोलूँ इसको, बट हाँ as a beginner, as a fresher and हल्का इंटरमीडिएट, उनके लिए मेरा ये जो सीरीज है it's more than enough. इसके अलावा आपको कहीं और कुछ नहीं देखना है, ठीक है, बस इतना ही इनफ है भाई, ये React काफ़ी है इतना। As a beginner, as a fresher it's more than enough, आपको कहीं और देखने की नीड नहीं है। It just आप बस आप खुद से अपने दिमाग लगा के एक प्रोजेक्ट बना लो, समझ रहे हो। अगर आपको आगे बढ़ना है देन खाली वीडियो देखते रहोगे तो कुछ काम नहीं है। एक बार इतना हो जाए, या किसी का भी अगर आप देख के बैठे हो एक बार खुद से, मैं तो बोलता हूँ कुछ नहीं, जैसे टू do हुआ, एटलीस्ट टू do से ही स्टार्ट करो आप, दुनिया उसी से करते आप भी करो, थोड़ा बहुत तो आइडिया आ जाएगा ना कर्ड कैसे हो रहा है। फिर एक रियल एपीआई डेटा के साथ हैंडल खेलना सीख लो, वही आपका गेट पुट पोस्ट पैच जो भी हो आप उसके साथ खेलो। एंड फाइनली मैं तो बोलूँगा ई कॉमर्स वेबसाइट आप बना ही लो, जिसमें at least full fledge at least log in हो, रजिस्ट्रेशन हो, थोड़े ठीक है, अभी फिलहाल आप डेटाबेस की ओर मत जाओ, बैकएंड की ओर मत जाओ, एटलीस्ट उतना। फिर डेटा क्या एपीआई से गेट करके वो फिल्टर्स, you know sortings हो गया, देन आपका एड टू कार्ट, एंड वहाँ पे एटलीस्ट उतना भी अगर आप खुद से कर लोगे ना, कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस आपको आ जाएगा। एंड मुझे लगता है कि एज अ बिगिनर्स उतना भी आप कर लेते तो इट्स इनफ यार, क्योंकि कंपनी में जाके आपको पहाड़ थोड़ी तोड़ना है, राइट। वो तो आपको खुद ट्रेनिंग देंगे पाँच छः महीने, अगर नहीं भी दिया तो अगर स्टार्टअप में जाओगे तो कौन ही देगा ट्रेनिंग, काम करना पड़ेगा, बट सीनियर्स तो होंगे। इतना आप लल्ले तो हो नहीं कि कुछ आता ना होगा, समझ रहे हो। तो इतना आप प्रेशर मत लीजिए, सिंपल अगर कोई भी सीरीज कंप्लीट कर लेते हो, एक टू डू बना लो, एक रियल एपीआई के साथ खेल के कोई भी अच्छा खासा एक एप्लीकेशन बना लो, एंड एक ई कॉमर्स वेबसाइट, इतना तीन मुझे लगता है इनफ है यार। एटलीस्ट इतना भी आप कर लोगे तो बाकी कोई भी प्रोजेक्ट कहीं ना कहीं आप कैसे ना कैसे मैनेज कर लोगे, इतना मुझे लगता है। तो यार मैं बस इतना कहना चाहता था कि गाइस फाइनली आप में से बहुतों का आई गए जब हम वीडियो नंबर 80 या 85 पे चल रहे थे, सर React खत्म हो गया, React खत्म हो गया, आ रहा था इतना चलते आता, बट जी हाँ अब फाइनली ख़त्म हो गया, तो कोई टेंशन नहीं है। बट अब मैं ये चाहता हूँ है ना कि आपको ये React सीरीज़ कैसा लगा, let me know in the comment section. Please series को अपने दोस्तों के साथ, अपने आ, कोई भी सोशल मीडिया हो, इंस्टाग्राम, लिंक्डइन, ट्विटर, जहाँ भी आप हो, या व्हाट्सअप, प्लीज़ दोस्तों आई मीन दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए।
Source code बिल्कुल फ्री है, जितने भी हमने प्रोजेक्ट बनाए सबका Source code फ्री है। And if you want my entire YouTube video source code then it's only for 199। मैंने सेल पे रखा हुआ है फिलहाल अभी सिर्फ 199 रुपीज़ में सिर्फ React के H T M L, C S S, JavaScript, Bootstrap, आपका Node, Express, MongoDB, MySQL, P H P, React, P Act, पता नहीं क्या क्या जो भी हो, मर्न स्टैक सब कुछ है, आप जरूर चेकआउट कीजिएगा। एंड एट दी एंड में बस इतना कहना चाहूँगा, व्हाट्स नेक्स्ट। Uh, मैं बहुत दिनों से MySQL पे काम कर रहा हूँ, क्योंकि पता नहीं क्या आज के टाइम में ऐसा हो रहा है कि मन की बात जब भी आ रही है लोग अब MongoDB छोड़ के गाइस MySQL के साथ जा रहे हैं, चाहे वो आपका पोस्टग्रेस हो या सिक्वल नॉर्मल है ना, वहाँ पे लोग ज़्यादा प्रीफर कर रहे हैं। हालांकि मर्न स्टैक देखो ना, M E R N, M for क्या था MongoDB, बट अभी MySQL हो गया वो। ई से तो चलो आपका एक्सप्रेस है, आर से तो React है, एन से तो चलो नोड हो गया, बट ये जो एम था ना, वो जो पहले MongoDB था वो MySQL होता जा रहा है। तो क्या आपको MySQL देखना है सीरीज, राइट? एंड, uh, क्या अगर ये नहीं देखना है तो क्या आपको नोड एंड एक्सप्रेस देखना है? आपको क्या चाहिए? या आप अगर चाहते हो मैं पूरा, uh, 5 या 10 घंटे का पाइथन बना दूं, क्योंकि अभी तक मैंने पाइथन पे हाथ मारा नहीं है, राइट? मैं देखना चाहता हूं अपने आप को भी कि मैं कैसा कर सकता हूं पाइथन में, राइट? तो आप मुझे बताओ, राइट? एंड, uh, या ये तीन ऑप्शंस आपके पास है, एंड इसके अलावा कुछ और रहा तो बता दीजिए, बट फिलहाल मुझे यही इंपॉर्टेंट लग रहा है। या तो MySQL, राइट, डेटाबेस, या तो नोड एंड देन एक्सप्रेस, क्योंकि MongoDB मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, वर्ल्ड बेस्ट MongoDB बना चुका हूँ, जावास्क्रिप्ट बना चुका हूँ, HTML CSS मैं बना चुका हूँ। उसके अलावा मुझे नहीं लगता अब दुनिया का कोई भी कोर्स उठाओ एकदम टॉप वाला तो भी वो वही है, कोई उसके ऊपर कुछ नहीं है भाई, ज़्यादा वीडियो मत देखो, ठीक है। तो बचा तो अब यही है ना, नोड एक्सप्रेस मैंने बनाए, मतलब बनाया, बट वर्ल्ड बेस्ट नहीं बोलूँगा मैं, ना मैं MySQL को वर्ल्ड बेस्ट बोलने वाला हूँ, ना मैंने कभी पाइथन पे हाथ मारा है। तो इन तीनों में से आपको क्या चाहिए, let me know in the comment section. And मैं आशा करता हूँ आप लोगों को React बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। एंड, uh, फेस्टिवल का सीजन तो चला गया, बट कोई नहीं, हम साथ हैं एंड ऑलवेज साथ रहेंगे। मैं तो ऑलवेज इधर हूँ, तो गाइस प्लीज़ सपोर्ट। एंड हम बहुत करीब है 7 लाख सब्सक्राइबर के, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आप ऐसे ऑसम वीडियोस को ना भूलें। एंड कमेंट करके जरूर बताइए अब आपको नेक्स्ट क्या चाहिए। सो गाइस मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.